हाई फ्रेंड्स मैं निकीता आज मैं एक सिंगल कलर की डिजाइन लेकर आई हूँ जो की लेडिस की कार्डिगन, बच्चों की स्वेटर्स और बेबी फ्रॉग के लिए बहुत ही खुबसूरत डिजाइन है यह डिजाइन एट के मल्टिपल में बनेगी, जैसे मैं यहाँ पर पूरे एट के मल्टिपल में 24 फंदे ली हूँ और यह 4 फंदे एक्स्ट्रा लेंगे, पूरे 28 फंदों पर यह डिजाइन आपको बताऊंगी, 28 फंदों पर यह डिजाइन, यह इसकी उल्टी तरफ से है, उ उल्टा बनाएंगे। तो आएए देखती हैं इस दिजाइन को कैसे बनाएंगे। इसमें शुरू में एक-एक फंदा एक्स्ट्रा है चो उतार लेंगे, और उसके बाद फिर बीच के डिजाइन को बनाएंगे। एक फंदा उतारने के बाद दोनों और से उल्टा बनाते हैं सबसे पहला फंदा उतार लेंगे फंदा आगे करेंगे दो उल्टा बुनेंगे फंदा पीछे एक सीधा बुनेंगे दो सीधा तीन सीधा चार सीधा पात सीधा ये छे सीधा छे सीधा बुनने के बाद फंदा आगे करेंगे और फिर से दो उल्टा फंदा पीछे फिर से छे सीधा फंदा आगे करेंगे दो उल्टा छे सीधा फंदा पीछे करके छे सीधा इस पूरी सलाई में दो उल्टा छे सीधा दो उल्टा छे सीधा ये बुनकर कंप्लीट करेंगे फंदा आगे दो उल्टा लास्ट के फंदे को एक सीधा भी बुन सकते हैं या एक उल्टा भी बुन लें ये अब ये उल्टी तरफ से एक फंदा उतार लेंगे फंदा पीछे करके दो सीधा फंदा आगे छे उल्टा फंदा पीछे दो सीधा फंदा आगे छे उल्टा फंदा पीछे दो सीधा फंदा आगे छे उल्टा फंदा पीछे दो सीधा फंदा आगे एक उल्टा ये उल्टे तरफ से भी ये कम्प्लीट है अब थर्ड रो यहाँ पर अब डिजाइन में जाली बनाएंगे यहाँ पर अभी एक डिजाइन के बीच में एक जाली बनेगी फंदा उतारने के बाद फंदा आगे करेंगे फिर दो उल्टा बुल लेंगे फंदा पीछे अब यहाँ पर ध्यान से देखेगा ये जो एक जाली नीचे वाली है वो बनेगी ये वाली ये एक सीधा है इस और भी एक सीधा है और बीच के चार फंदो में देखेगा डिजाइन डालेंगे एक सीधा अब उसके बाद के दो फंदो को एक जोड़ा सीधा बुल लेते हैं आगे की ओर से अब यहाँ पर देखे दो बार फंदे को लपेटेंगे ताकि दो फंदा यहाँ पर हो जाए और इस फंदे को फिर पलट कर पीछे की ओर से एक जोड़ा फंदा बुनेंगे यहाँ पर देखे दो फंदे बन गए हैं अब एक सीधा बुनेंगे फिर से फंदा आगे करके दो उल्टा फंदा पीछे फिर से डिजाइन बनाएंगे एक सीधा एक जोड़ा सीधा आगे की ओर से इस धंग से फंदा लबेटेंगे दो बार फंदा पलट कर पीछे की ओर से एक जोड़ा सीधा और फिर एक सीधा फंदा आगे दो उल्टा फंदा पीछे एक सीधा एक जोड़ा सीधा दो बार फंदा लपेटेंगे फंदा पलट कर पीछे की ओर से एक जोड़ा सीधा, एक सीधा अब यहाँ पर दो उल्टा फंदा पीछे एक सीधा यह सीधी तरफ से डिजाइन डाली हूँ उल्टे तरफ से तो हर बार दो सीधा और बाकी के फंदों को उल्टा ही बुनेंगे लेकिन यहाँ पर देखिएगा उल्टा कैसे बुनते हैं बीच वाले बढ़ाएवे दो फंदों को दो सीधा फंदा आगे एक उल्टा यह दो उल्टा अब यहाँ पर देखिएगा जो दो फंदे मैंने लपेटे थे उन दो फंदों को उल्टा कैसे बनाते हैं इसे देखिए अंदर की ओर से ऐसे सलाई ले जाकर उल्टा बुनेंगे और एक ही फंदे को गिराएंगे और दूसरे वाले फंदे को उपर की ओर से उल्टा बुनते हैं और फिर उसे गिराएंगे, अब देखे, दोनों फंदों का दो फंदा बन गया, यहाँ पर पूरे छे उल्टा भुन लेंगे, फंदा पीछे करके 2 सीधा, फंदा आगे करके फिर से उसी धंग से, एक उल्टा दो उल्टा बीच के दो फंदों को इसको उस दंग से नीचे से और दुसरे वाले फंदे को उपर से दो उल्टा बनाएंगे और बाकी के फंदों को उल्टा भुनते हैं फंदा पीछे, दो सीधा, फंदा आगे, दो छे उल्टा, फंदा पीछे, दो सीधा, लाश्ट के फंदे को भी सीधा ही बुन दी हूँ, वैसे, या तो आप पूरा उल्टा ही बुनें, लाश्ट के फंदे को, या फिर पूरा सीधा बुनें, अब सीधी तरफ से, अब यहाँ पर, दो जाली बनेगी, यह देखें, यह दो जाली, उपर में बनाएंगे, एक फंदा पहले उतार लेते हैं, फिर दो उल्टा बुनेंगे, फंदा पीछे, अब यहाँ पर शुरू में ही दो फंदो को, एक जोडा सीधा बुन लेंगे, फंदा आगे करते हैं, और बीच के दो फंदो को, यह उल्टा वाला जो दो फंदा है, इसे सीधा बुन लेंगे, फिर से फंदा आगे करके, इस और फंदा पलट कर, एक जोडा सीधा बुन लेंगे, यह जो दो जाली बन गई फंदा आगे दो उल्टा फंदा पीछे यहाँ पर एक जोड़ा सीधा फंदा आगे दो सीधा फंदा आगे फंदा पलट कर एक जोड़ा सीधा फंदा आगे दो उल्टा फंदा पीछे एक जोड़ा सीधा फंदा आगे दो सीधा फंदा आगे फंदा पलट कर पीछे की और से एक जोड़ा सीधा फंदा आगे दो उल्टा फंदा पीछे एक सीधा यह यहाँ पर देखे डिजाइन बन गई अब उल्टे तरफ से फंदा उतार कर दो सीधा बुनेंगे ये पूरी सलाई दो सीधा छे उल्टा दो सीधा छे उल्टा बुनकर कम्प्लीट करते हैं ये डिजाइन पूरे 6 रोज की है यानि कि 6 पंक्तियों की ये डिजाइन है और काफी आसान सी डिजाइन है यह छे उल्टा यहाँ पर बनाएंगे फंदा पीछे दो सीधा फंदा आगे छे उल्टा फंदा पीछे दो सीधा फंदा इसे भी सीधा ही बुल लेंगे यह डिजाइन कम्प्लीट है यह प्यारी सी बहुत ही आसान सी डिजाइन है अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया हो तो जरूर सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर भी करें धन्यवाद और बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सकें धन्यवाद